Federal Bank के ऊपर जब रिसेंटली वीडियो अपलोड किया, आपको मैंने बताया भी और मैं बता के टारगेट भी दिया था 85 टारगेट्स फाइनल। दोस्तों 80 के ऊपर स्टॉक जो आगे बढ़ रहा है, इधर आप 85 लेवल पे काम कर सकते हैं। 90 लेवल अभी के लिए लेकर मत चलिए, यह मैं खुद बताया हूँ और आज भी बोल रहा हूँ 90 लेवल Federal Bank के अंदर पकड़कर मत चलिए। अगर ये 90 लेवल या 91 भी देने की कोशिश कर रहा है तो फेक रैली देकर बायर को कैच करने की कोशिश कर रहा है। दोस्तों Federal Bank के अंदर पूरी रैली के बाद अभी भी रैली कंटिन्यू है, अभी तक Federal Bank में करेक्शन आया ही नहीं, तो करेक्शन आने वाला है। तो इस करेक्शन में कैपिटल सेफ रखना, प्रॉफिट बुक करके हटना ही हमारा काम है। जो वीडियो नहीं देखकर Federal Bank के अंदर एंट्री लिए हैं, मुझे पूछ रहे हैं सोहेल भाई हम लोगों ने एंट्री लिया 87 में रैली लेते हुए, 88 में भी हम लोग स्टॉक रैली लेता हुआ हम लोगों ने स्टॉक में एंट्री लिया, तो सोहेल भाई अब हम लोग क्या करें? दोस्तों डरने वाली बात नहीं है, करेक्शन जो चलेगा स्टॉक के अंदर मिनिमम एक से फोर्टी एक महीना से लेके 45 डेज तक Federal Bank के अंदर करेक्शन चलने वाला है। तो मैं सिंपली सजेशन करना चाह रहा हूँ आप सभी को स्टॉक में होल्डिंग लगा के चलना होगा। जो मैं आगे चल के एवरेज बता रहा हूँ, एवरेज भी करना होगा दोस्तों। जो ऑलरेडी वीडियो फॉलो करते हुए Federal Bank में 85 रुपीस के टारगेट अचीव होते ही एग्जिट हो चुके हैं दोस्तों, स्टॉक से दूर रहिए। अभी के लिए बंधन बैंक बाई कर लीजिए तो फॉर the targets of 325। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Federal Bank लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Federal Bank लिमिटेड का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, national stock exchange. Previous time जो ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट के बाद जो रैली देखने को मिली, पूरा का पूरा ब्रेकआउट क्लोज कर गया। उसके बाद जो मैंने सेकेंड ब्रेकडाउन जो हमारा 85 लेवल था, इधर मैंने बताया दोस्तों हम लोग 90 का तो रिस्क नहीं ले सकते, तो हम लोग 85 पे एग्जिट करेंगे। 85 के ऊपर अगर स्टॉक कोई भी लेवल पकड़ के ऊपर जा रहा है तो दोस्तों वो 100% बायर को कैच करने की कोशिश और साजिश है। प्रीवियस वीडियो में बताया हूँ, आज के वीडियो में भी बोल रहा हूँ। जो आर एस I forty का सपोर्ट पकड़ के नीचे लेवल पे क्लबिंग होते हुए ब्रेकआउट का सपोर्ट पकड़ते हुए जो रैली दिया है, इस रैली में अभी भी करेक्शन आनी बाकी है और जब तक इसमें करेक्शन नहीं आएगा तब तक हमें Federal Bank लिमिटेड नए लेवल नहीं देगा, क्योंकि अब तक 2021 का स्टैंडर्ड प्रॉफिट भी नहीं दिया। जो 2020 का स्टैंडर्ड प्रॉफिट दिया था दोस्तों ये था 56, अब ये 2021 का स्टैंडर्ड प्रॉफिट भी नहीं दिया और 2021 का स्टैंडर्ड प्रॉफिट अभी बाकी है। तो उसके बाद अगर ये जानबूझकर भी ऊपर जाते हुए 90 लेवल टच करने की कोशिश करेगा इस ब्रेकडाउन को, तो भी बायर को कैच कर रहा है और इस लेवल ऑलरेडी टच हो गया है। रिवर्सल करेक्शन में स्टॉक आपको दिखेगा 83, उसके बाद दिखेगा आपको दोस्तों 77।
जब तक ये लेवल रिवर्सल में क्लोज नहीं कर देता, ये लेवल रिवर्सल में क्लोज नहीं कर देता, तब तक हम लोग स्टॉक के ऊपर विश्वास नहीं कर सकते दोस्तों। जो भी ऊपर जाता हुआ रैली में 88 पे भी बाई कर चुके, 87, 86 किधर भी बाई कर चुके दोस्तों, आप सभी को एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करना होगा 70 रुपीस पे। क्यों 70 रुपीस पे बोल रहा हूँ? क्योंकि जो ब्रेकआउट का सपोर्ट पकड़ के रैली दिया है, अब ये यही ब्रेकआउट का सपोर्ट पकड़ के धीरे धीरे स्लोली स्लोली स्टॉक नीचे जाएगा। कैसे जाएगा पता है? लगता नहीं है कि स्टॉक नीचे जाएगा, पर एक्चुअल जाता है। अब आप देखिए, ऑब्जर्व करिए, यहाँ से भी देखिए स्टॉक रिवर्सल में ही है, बस यहाँ से स्टॉक यहाँ तक बढ़ा है। अगर यहाँ से देखेंगे बस उड़ता हुआ दिखता है, पर एक्चुअल जो रैली है पूरी रिवर्सल की है, तो ऐसा भी बाइंग का झांसा देगा। तो जब तक मैं नहीं बोलूँगा Federal Bank में एंट्री करना है, आप नज़दीक भी मत भटकिए दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
Federal Bank लिमिटेड का ये 15 मिनट्स का intraday कैंडल चार्ट है और इस कैंडल चार्ट में आप ऑब्जर्व करेंगे सस्टेन करता हुआ रैली पूरा सेलिंग का हुआ है। कॉम्प्लिकेटेड एमएससीडी बनाते हुए भी स्टॉक के अंदर सेलिंग का प्रेशर बना और जिधर जिधर इसके अंदर ब्रेकडाउन लेवल बने वहां वहां तक स्टॉक ने क्लोज किया। और काफ़ी लोग मुझे ये पूछ रहे हैं सोहेल भाई क्या हमें फिर से 89 देखने को मिलेगा intraday में? दोस्तों ये वाला लेवल अभी के लिए देखने को नहीं मिलेगा intraday में, क्योंकि पूरा का पूरा लेवल सेलिंग का ही है Federal Bank में। क्यों सेलिंग का है? कॉम्प्लिकेटेड एमएससीडी फॉर्म करते हुए जितना रिवर्सल में रैली और करेक्शन लेना था वो intraday में भी ले चुका। अब देखिए बाइंग का रैली जो देना है आधा दिया है, पूरा नहीं। उसका मतलब कल भी इसके अंदर क्लबिंग होगा, क्लबिंग होने के बाद जो पूरा रैली होगा वो सेलिंग का ही होगा दोस्तों। सेकेंड जून 2021 वेनसडे Federal Bank का क्लोजिंग है 87.60 पैसा। ये मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ फॉर थर्ड जून 2021 थर्सडे के लिए। थर्सडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।